ओम शान्ति निर्मल आश्रम कहकर स्वयम भगवान जिने संबोधित करते हैं सम्मानित करते हैं ऐसी निर्मलता की मूरत पवित्रता की देवी आदनिया राजयोगिनी डॉक्टर निर्मला दीदी जी हम सब के बीच में विराजमान हैं हम रूहानियत की इत्र छड़कते हुए एक हाथ हिलाते हुए दीदी का स्वागत करते हैं सतकार करते हैं अभिनंदन करते हैं यग्य की स्थापना 1936 में हुई और दीदी का लौकिक जन्म 1935 में हुआ मुंबई महानगरी से निकले आप इश्वर के अनमोल रतन 1962 में मेडिकल स्टडी जस्ट अभिपूरी की ही थी कि आपके जीवन में परमात्मा ने प्रवेश किया और उसके बाद आपने दोनों प्रक्टिस आरंब की राजयोगा प्रक्टिस भी और मेडिकल प्रक्टिस भी और फिर आगे चलकर 1966 में बाबा की राय सलाह से अपनी क्लीनिक भी खोली और सेवा केंद्र भी खोला आप मुंबई महानगरी की न लेकिन यग्य की पहली वो कन्या है जिसे लौकिक पिता ने सेवा केंद्र दहेच के रूप में दिया इसलिए बाबा मुंबई को किस रूप में याद करते हैं नरदेशावर मुंबई वालों को बाबा कहते हैं नरदेशावर तो आते ही देदी ने अपना तन, मन, धन बाबा को समर्पित किया लौकिक रिती से इतनी पढ़ाई उन दिनों में की लेकिन फिर भी एक तम से एक धक से निश्चे बुद्धी बनकर बाबा की सेवा में लगे और फिर तो बाबा ने आपको 1971 में विदेश यात्रा भीजा 71 से लेकर 78 तक आप विदेश की धर्नी में अलग-अलग स्थानों पर बाबा के सेवा केंद्र खोलने के निमित बने बाबा के चिपेवे लाल रतन निकालने के निमित बने आप आरम में युनाइटेड किंग्डम, लंडन आधी में गए फिर आस्ट्रेलिया, अफ्रीका, न्यूजिलेंड, मौरिश्यस, आधी-आधी स्थानों पर आप सेवाएं देते रहें और फिर 78 में आपने आस्ट्रेलिया, सिद्नी को अपना बेस बनाया और उस सिद्नी में रहेकर 1978 से 2008 तक एशिया पैसिफिक रिजन में बाबा की सेवाओं का विस्तार किया बाबा के छुपे हुए रतन निकाले और फिर तो कैसे बाबा ने 2009 में आपको ज्यान्सरोर अकेडमी का कारोबार संभाला और जैसे जैसे दादिया अव्यक्त होती चली गई वर्तमान में दीदी के कंदों पर और कौन सी जिम्मेवारी आ गई आप यज्यके Joint Administrative Head भी है लेकिन हम देखते हैं जितनी ही जिम्मेवारियां दीदी के कंदों पर बढ़ती जाती है लेकिन दीदी उतने ही हलके रहते हैं उतने ही Double Light है उतने ही Punctual है उतने ही Alp भाशी है बहुत कम शब्दों में बहुत बड़े बड़े गुयता भरे संदेश हमें देदेते हैं तो आज ऐसी हमारी महान विभूती अपने अनुभाव से हमें मार्गदर्शन देंगे हिम्मते बच्चे मददे बाप हम अपने जीवन में कैसे अनुभाव करें आदनिया देदी जी ओम शान्तिया तो हिम्मते बच्चे मददे बाप ग्यान मार्ग में तो क्या भक्ती में भी हिम्मत होनी चाहिए और ग्यान मार्ग में तो और भी हिम्मत ज़रूरी है क्योंकि भक्ती में कहते हैं क्या हुआ टांसलेशन मिलता है क्या वक्ती में भी कहते हैं गुजराती में हरी नो मारग छे सुरानों कायर नो कई काम नहीं कायर भक्ती में नहीं चल सकते हैं ग्यान में तो और भी हिम्मत चाहिए क्योंकि ग्यान में विरोध ज्यादा होता है सबसे पहला विरोध होता है गरवालों का क्योंकि हमारा सब कुछ निराला है खाना, पीना, ओठना, बैटना, सवेरे ओठना, सवेरे श्नान करना अदी अदी, सब नया हो इसलिए घरवाले पहले विरोध कर से हैं जो आदी ग्रूप था दादियों का उसमें मनमुहिनी दिदी की माता और चाची और चाची की दो लड़कियां और उनकी बहन उनको साथ ताले में बंद रखते थे ताकि बाहर से ताला बंद कर दिया, निकल नहीं सकते तो स्वरू श्रूप में आपने यदी पढ़ा हो तो उन्हों को क्या करना पड़ता था मूरली के रिए चोरी चिपी से मूरली मंगानी पड़ते थे कोई के घर में चिमनी से डालते थे मूरली, कोई के घर में ब्रावन प्रमा कुमारी बैने क्या करते थी? सबजी वाली बन कर आते थी और सबजी बैचने के बहने मूरली भी दे दे देती थी और एक बहन को उसके माबाप रो रो के वापस ले गए बहन रही थी थे महा यज्य में उनको वापस ले गए माबाप और फिर क्या किया बेजमेंट में उसको बन कर दिया और कहा कि हम खाना देते हैं वोई खाना है तो खाने में मीट वगेरे डाल देते थे तो वो बहन ने खाना बन कर दिया मर गई तो गहा किन हम मर जाएंगी पर नौन वेज नहीं खाएंगी तो पहले गुरूप ने तो बहुत सहन किया जो 36 से 37 में आये परंटू 1950-60 में भी जो आये परजाब के कुमारियां उन्हों को भी काफी सामना करना पड़ा माबाप कहते थे नहीं जाओ यदि वो जाती थी तो वापस आती थी तो घर बन था नहीं आना है घर में और एक बाप ने तो क्या किया उस बहन के हाथ पर हथेली पर खटिया रखा एक पाउं रखा और खुद खटिया पर बैठ के रहा तो ऐसे ऐसे काफी सहन करना पड़ा इन्हों को क्योंकि आप जानते हैं पंजाब वाले लड़ाक होते हैं अभी कि शादी जरूर करनी है एक भाई का मैंने मिसाल सुना कि उसको सेंटर में रहता था घर ले गाया और माबापने शादी कराई तो समझो या तो शादी का प्रेशर होता है या तो पढ़ाई और कमाई के लिए प्रेशर होता है माबाप कहेंगे पढ़े हो कमाऊ सेंटर पर ने रहना खान पान के लिए सामना करना पड़ता है घर वाले ज्ञान में नहीं है तो कहेंगे के होटेल में चलो होटेल में खाना है हमारे पास फिलिपिन्स में एक छोटी उमर का भाई था पचीस साल के करीब और शादी शुद्धा था और एक बच्चा भी था तो उसकी वाइफ भी मेरे पास आई के ये कैसा ज्ञान है सवेरे शाम ये भाई सेंटर पर और वीकेंड में भी सेंटर पर बच्ची को कहां भी गुमाना नहीं होटल में नहीं जाना ये क्या प्रमाकुमार्यों का ज्ञाना तो हमने फिर भाई को समझाया कि सवेरे भल क्लास में आओ पर शाम को तो घर जाओ और वीकेंड में कहां गुमाने भी ले जाओ तुम नहीं खाना होटल में बीबी को और बच्चे को तो खाने दो तो इसलिए चाहे एक पार्टनर आता है ग्यान में एक नहीं आता है तो प्रेशर हो जाता है कहेंगे कि जीवन क्या है हमारे कामविकार में भी नहीं जाना है खाना भी नहीं है ये भी नहीं वो भी नहीं तो माया का सामना करना पड़ता है क्योंकि माया के बहुत पर लोभन है कमाई करते हैं तो हाथ फ्री है कुछ भी खरीद सकते हैं कहां भी जा सकते हैं गुमना पिरना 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 तो इसलिए माया अनिक रूप से आती है क्योंकि आज खल तो हमारे पास गैजट बहुत है कैमेरा है वीडियो है फिर मूबाइल फोन है 5G रोज बढ़िया बढ़िया नए नए इन्वेंशन होती रहती है और जवान बच्चों को उसके फ्रेंड्स का भी प्रेशर होता है कहेंगे यह क्या इतनी उमर में आप सन्यासी हो गए प्रमा कुमारियों ने कहां फसा दिया आपनों को पार्टी में नहीं जाते हैं गर्ल फ्रेंड नहीं बॉइफ्रेंड नहीं यह क्या जिन्दगी में कुछ आनंद नहीं क्योंकि उन्हों के लिए तो यही आनंद है कि गुम ना फिर ना खाना पिना पार्टी आदे तो विदेश में तो कई छोटे बच्चे आते थे ग्यान में माबाप के साथ पर जैसे बड़े होते गए अब संगदोश में तो फिलिपिन्स में हमारे पास एक यूगल था उसके दो लड़के थे तीन लड़कियां थी सब आते थे दीरे दीरे अब ये सिर्फ एक लड़की है ग्यान में और लड़का तो ऐसे संग में आ गया कि घर से स्कूल के टाइम जाएंगा वापस टाइम पर लोटेंगा स्कूल में ही नहीं जाएंगा और फिर मां से घर से चोरी भी की क्योंके ड्रग्स वगरे लिए शुरू कर दिया घर से चोरी की सोने की चैन चोरी की और कंप्यूटर भी बेच दिया तो फिर मां बाप स्ट्रिक्ट हो गया कहा घर में रेना है पड़ना है ठीक नहीं तो जाओ तुम तब सुधा तो क्या है संग दोश में क्योंके यहां भी हमने सुना पंजाब में बहुत ड्रग्स वगरे लेते हैं तो संग दोश में ड्रग्स लेना शुरू कर देते हैं और ड्रग्स की आदत के कारण उनों को पैसा भी चाहिए चोरे भी करेंगे घर से है तो माबाप का सामना करना के मुझे शादी नहीं करनी है या फ्रेंड्स का सामना करना के मुझे पार्टी में नहीं जाना है और सिंपल लाइफ जीना है क्योंकि हमारा जीवन सन्यासी जैसा ही है कितनी चीजे छोड़ते हैं हमारा तो बेहत का सन्यास बाबा कहते है उनों का ताहत का सन्यास हमारा बेहत का सन्यास है तो इसलिए सामना करने के लिए पहले तो हमें निश्चे होना चाहिए कि ये बाबा का मार्ग है, सच्छा मार्ग है और एक जनम की ट्याग करने से हमें 21 जनम का भाग्य बनता है तो 21 जनम का भाग्य बनाने के लिए naturally ट्याग करना सहज हो जाता है फिर शिवा करने के लिए भी हिमत चाहिए क्योंकि भाशन करना है सामने सभा है तो हिमत नहीं हो तो भाशन नहीं कर सकते वी आईपी की शिवा करने है उसके लिए भी हिमत चाहिए नहीं तो सोचेंगे वी आईपी है उसको क्या बताए नए स्थान पर जाना परता है क्योंकि यग्या में हम रहते हैं तो एक स्थान पर तो तो नहीं रहते हैं कभी कहां कभी कहां बुलाते हैं तो इसलिए क्योंकि नया स्थान है नया परिवार है उसमें सरेंडर होने की हिम्मत चाहिए क्या है कि हमारे तो भाषा भी नौर्थ में अलग, शाउत में अलग तामिल भाषा, कन्नर भाषा, तेलुगु भाषा, मल्याले भाषा तो उनों को नौर्थ में रहना ठीक नहीं लगता है हिंदी भाषे में और हिंदी भाषे को साउथ में जाना पसंद नहीं आता खाना पीना भी अलग, नौर्थ का अलग, साउथ का अलग तो इसलिए थोड़ा हिंद चाहिए कि हम नए परिवार में जाएंगे, वहां जाके शिवा करेंगे तो जितनी हिम्मत है, उमंग है, उलास है, तो हम उड़ से रहेंगे तो दुनियवी बातें, बाधाएं, हमें प्रोक नहीं सकती यदि हिम्मत नहीं है, तो जो विघन आते हैं, जो सामना करना पड़ता है वो थोड़ा कठीन लगता है, और हम लोगों ने देखा है, कि मेहनत का काम होता है पर यदि हम खुशी-खुशी से चलते हैं, तो मेहनत भारी नहीं लगती जैसे हम नाविकों को देखते हैं, नईया चलाते हैं, गाते-गाते हैं, गाते-गाते हैं, तो तकावट नहीं लगती है ऐसे हम भी खुशी-खुशी से मैनत करते हैं, क्योंकि बाबा रोज कहते हैं, कि जितना श्रीमत पर चलेंगे, मुझे याद करेंगे, तो आपको वर्सा मिलेंगा एक इस जन्मों का राज ये अधिकार ही बनेंगे, बाबा तो रोज कहते रहते हैं, पर अन्तों इसके लिए हमत होनी चाहिए तो पहले परिवार से लड़ना पड़ता है, और अन्त में अपने इस संस्कारों से लड़ना है बीच में दैवी परिवार से लड़ना पड़ता है, क्योंकि एक कहां कहां मतबहेद होने के कारण थोड़ी गड़बड़ी होती है, मेरा तेरा करने में गड़बड़ी होती है परन्तु जब अपने संस्कारों से लड़ना है, क्योंकि संस्कारों को परिवतन करना है, तो अपने से ही लड़ना पड़ता है, तो उसके लिए भी हिम्मत चाहिए और आजकल तो सबको पैसा चाहिए पैसा होंगा, तो नई नई ड्रेस खरिट सकेंगे, नई नई कपड़े करेंगे, गहने करेंगे तो पैसा होने से फ्रीडम हो जाती है, क्या हम फ्री है, जो चाहिए खरीच सकते हैं, और कईयों को ये चिंता होती है, क्या हमारे भविश्य में क्या हमारी सिक्योरिचिए ब्रह्मा कुमार्या हमको सेंटर से निकाल देंगी, तो हम क्या जाएंगे, कहां जाएंगे और बूड़े होंगे, कौन समभालेंगा मैं भी मेडिकल स्टाड़ी करती थी, ग्यान के पहले ही मैं कहते थी, कि मुझे शादी ने करनी है, मैं शिवा करूंगे पेशन्स के, तो हमारी फ्रेंड्स कहते थी, अभी तो तुम्हारे माबाप है, मूड़ी होंगे, माबाप नहीं होंगे, कौन जबालेंगे फिद जब भाबा मिल गया, तो मैं ने कहां कि मुझे तो हजार हाथ वाला पती मिल गया, अभी हमको क्या चिंता तो ये निश्चे होना चेए, कि हाँ, बाबा है, हमारा साथी है, हमको मदद करेंगा तो जितना निश्चे होंगा, तो हिम्मत भी आ जाएंगी, और बाब की मदद भी रहेंगी क्योंकि मैं बच्पन में, माना, फिप्टीज में मंबई में, कहां भी पहली बार नए एक स्थान पर जाती थी, तो हमारे पिता जी हमारे साथ, हमारे भाई को, कजिन भाई को, चाचा को, किसी न किसी को साथ में भीजते थे, जब मैं मेडिकल इंटर्व्यू देने गई, तब ही भी मेरे साथ, मेरा कजिन भाई आया था, अब ग्यान में आने के बाद, बाबा ने हमें हिम्मत दे, तो क्या था कि बंबई में उस समय, सिर्फ दो ही सेंटर थे, एक वाटरलू और एक सायन, तो रमेश भाई जो बंबई के उस समय थे, उसने सोचा कि फ्लेट में अपना मकान हो, वो तो आश्रम जैसा नहीं लगता है, एक बंगलो टाइप हो, तो अच्छा लगता है अश्रम जैसा, तो मैं कांदी वली रहती थी, बंबई से करीब, में बंबई CBD से, 20 माइल के करीब, तो मुझे कहा कि आप मकान डोंडों आपकी एरिया में, कांदी वली, मलाड, बोरी वली में, कि क्या प्राइज है, तो मैंने ढूनना शरू किया, तो इतनी हिम्मत आज गई, कि हम मकान अकेला ढूनना आया, तो कभी-कभी कोई ब्राह्मन भाई बहन साथ में आ गए, एजन्ट को मिलना, मकान देखना, सब टाइम, तो ब्राह्मन भाई बहने उसमें थोड़े ही थे, तो अकेला भी जाना पड़ता था कई वार, फिर लंडन में अकेला रहना पड़ा, क्योंकि जाते समय हम पांच भाईबे ने गए विदेश यातरापाद, 1971 में, और जब हम लंडन में थे, तो जगजीश भाई कहें के सिर्फ टूर करके जाना, यह हमारी शोभा नहीं है, हमें कहाँ न कहाँ सेंटर तो ज़रूर स्थापन करना है, और लंडन में उस समय दस बारा भाई बहने थे, सब इंडियन ओरिजीन के, तो उन्हों से बात के, उन्होंने का, हम खर्चा करेंगे, हम फ्लेट लेंगे तो सच कर्चा करेंगे, तो मुझे शन फ्रांसिस्को से वापस आना पड़ा, क्यूंकि दादी को लिखा के वे फ्लेट मिल रहा है, दादी निगा, मैं अभी नया कुन हैंट्स बेजूंगे, प्रकाश्मानिजादी, आप पांच में से एक जण, वापस आओ लन्नन, तो हम पांच मैट कर मीटिंग करते हैं, शिल दादी कहें, मेरी तुमा बुड़ी है, मैं नहीं जाओंगी, तो उसकी कांदे से सेलती है, क्वीन मदर की, रोजी बेहन कहें, के मेरी भी माँ है, वो भी माँ रहती है, मुझे जाना पड़ेंगा, जगदीश भाई कहें, मुझे तो मैगेजीन लिखना है, मुझे जाना पड़ेंगा, रवेश भाय कहें, मेरा तो बिस्नेस है, मुझे भी वापस जाना पड़ेंगा, जल्दी, तो बाकी रही मैं है, मैं भी मेरी डिस्पेंसरी किसी बहन को सौंप के गई थी, पर मैंने का ठीक है, मैं जाती हूँ लंडन, तो मैं गई लंडन, और अकेला ही रहना था, और एक ही दर्वाजा और एक ही बाथरूम टोईलेट था, वहाँ फ्लैट में, तो उसमें उपर दो निगरों रहते थे, वेस्ट इंडियन उकाले, और मैं नीचे रहते थे, अकेली, पर मुझे हिम्मत बाबा ने दी, कभी यह नहीं सोचा, कि मैं अकेली कैसे रहूंगी, और इंडिया में, बंबई में तो मेरे सामने कई स्टुडन्ट थे, तो खरीदारी एक सबजी यादी यादी, वो लोग करते थे, विदेश में सबजी भी खरीदने आप जाओ, घर भी सफाया आप करो, खाना भी आप पकाओ, और भाशन करने भी जाओ, नए नए स्थान पर, तो बाबा ने हिम्मत दे और चला लिया आटमास, फिर अतनमयनी दादे आई, उनोंने संभाला, फिर जब मेरी विशा पुरी हुई, टिकेट तो मेरी अल राउंड वर्ल्ड थी, तो लंडन के भाईयों ने कहा कि, आफ्रिका बहुत अच्छा है, इस्टा आफ्रिका, आप जाओ, हम आपका रहने वगेरे का प्रबंद करेंगे, तो मैं केली पहले तो गई रोम में, क्योंकि ये पोप है, हर बुद्वार, ओडियन्स देता है, माना सब को मिलता है, तो उनोंने कहा कि आप जाओ बुद्वार, और पोप को भी मिलके आओ, तो वहां तो रोम में तो कोई था ने, ब्रामण, तो मैं यूथ होस्टेल में रही, विमेंस होस्टेल में, और अकेली ही वहां गई, फिर जर्मनी में, जर्मनी में तो एक भाई था, स्टेफिन करके, तो उसने प्रबंद किया रहने का, और गुमाने का, और प्रवच्चन का, और आफ्रिका में तो किसी को जानती नहीं थी, कोई ब्रामण नहीं, कोई सेंटर नहीं, कोई पैचान नहीं, और जिसे बाबा ने प्रबंद कर दिया, और भाई ने प्रबंद किया, कोई एरपोर्ट पर आता था फिर एक सहर से दूसरे शहर बस में जाते थे तो एक सहर वाला छोड़ के जाता था एक दूसरे शहर वाला लेने आ जाता था और गुमाते भी थे मीडिया में जाना है नियूस पेपर में रेडियो में, टेलिविजन में में गुमाना भी और प्रवच्चन भी हिंदू मंदिर में या हिंदू और्गनाइजिशन में करते रहे तो वो में सहज हो गया पर जहां रहते थे वहां उमको कहना पढ़ता था मैं खाना पकाएंगी तो वो कहते थे ठीक है दाल चावल कुकर में चड़ा दो दाल चावल आप बना दो सबजी हम कार देंगे आप बना लो आटा आप दून लेना आप दो रोटी अपनी बना लेना हम आप ना बना लेना उनको दुख तो होता था क्योंकि सादू संदादी जब आते हैं तो माल पानी बनाते हैं और ये तो दाल चावल रोटी ही बनाती है खुदी पर उन्होंने मदद की तो तीन कंटे में मतलब केनिया, युगांडा, टांजानिया तीन कंटे में ग्याना बारा शहर में मैं अकेली गुए तो बाबा इतनी मदद करते हैं और फिर आस्टेलिया का निमंदर नाया तो आस्टेलिया से जब वापस जाती थी तो उन्होंने कहा के न्यूजिलेंड फीजी में बहुत इंडियन है आप जाओ वहाँ मैंने कहा ठीक है तो मैंने सब को पत्र लिखा इंडियन आसोशियेशन हर शहर में किसी निजाब नहीं दिया और शिवानन्द स्वामे का वहाँ आश्रम था वो वहाँ का गोरा भाई चलाता था उसने लिखा कि आप एरपूर्ट से सिटी टर्मीनस पे आ जाना और हम आपको वहाँ किसी को लेने भेजेंगे तो मैं सिटी टर्मीनस पर रात को एक बज़े पहुची कोई नहीं आया था और सब बन था तो मैंने पांच मिनी टास्ता देखा फिर कहा कि अभी तो यहां अकेला कैसे कितना समय में खड़ी रहेंगे क्योंकि टर्मीनस भी तो बन दो जाता है रात में तो मेरे पास उनका जो एड्रेस था पत्र व्यवार किया था उन्होंने किया था ओफिस तो एड्रेस मेरे पास ओफिस का था मैं जीज तो मालूम नहीं था कि यह ओफिस का एड्रेस है तो हमने टेक्सी ड्राइवर को एड्रेस दिया तो वो ले आया तो आफिस तो बड़ा गेट था बंद तो ड्राइवर कहे अच्छा था ड्राइवर एंदी कहा चलो हम फोन करे तो फोन किया तो कहा कि भाई तो आपको लेने आया था पर रास्ते में गाड़ी खराब हो गई इसलिए अब हमारा एड्रेस है हेंदर्सन आश्रम में वो सहर से आट किलोमीटर दूर था वहाँ जावाब पर टेक्सी डाइवर ले गया वहाँ और वहाँ पहुंची तो उनके आश्रम में भी कुछ समय पहले आग लगी थी लाइटनिंग और कई कमरे बंद मुझे एक गोरी बेहन के साथ रखा अब उन्हों को तो आदत नहीं किसी के साथ रहने के हम लोगों को तो बच्पन में सब भाई बेहन पांच पांच शे बेहन भाई एक कमरे में सो जाते थे तो वहां उस माता के साथ रहना पड़ा और उसको तो पसंद नहीं आए कि मैं उसके कमरे रहूं क्योंकि इनों को ड्रग्स लेने की आदत होती है तो मेरे सामने वो फूख भी नहीं सकती है पर एक दो दिन तो निकाल दिया फिर संड़ी को बाशन में इंडियन असोशेशन हॉल में बाशन किया तो सब आये कहें कि आप कहां रहे हों मैंने कहां हेंडर्सन आश्रम में रहे हूं तो कहां नहीं नहीं आप हमारे पास आओ तो हम आपका रोज का प्रवच्चन करेंगे रोज अलग अलग घरों में पहिचान वाले जो है उनके पास सत्संग करेंगे और उस समय न्यूज़ीलेंड में और आखलेंड में सिर्फ दो घर थे जो वेचिटेरियंग बाकि सब इंडियन नौन वेचिटेरियंग तो एक रात तो वहां के प्रेसिडेंट के गर में रही तो मैंने कहा कि हम तो नॉन्वेज गर में नहीं खाना पकाएंगे तो फिर उन्होंने वेजिटेरियन गर में हमारा प्रबंद किया मतलब बाबा के स्थापना में कई बातों का सामना करना पड़ता है स्थापना सहज नहीं है क्योंके अलग-अलग देशों में अलग-अलग कल्चर है और अलग-अलग रेती से ज्ञान देना पड़ता है जब मैं पहली बार सिंगपोर गए तो का आत्मा के बार में बल ज्ञान देना पड़ पर मात्मा का नाम नहीं लेना ये कंट्री तो सोशालिस्ट है इसलिए और क्या करते थे उस समय प्रवच्चन जहां भी होता था हम लोगों को पर्मेशन लेने पड़े और क्या क्या फॉर्मेट होंगा वो बताना पड़े और उसके कोई C.I.D. आकर बाशन सुने और देखे के यदि ये रिलीजिस है तो कहेंगे छुटी नहीं है तो इसलिए संबल संबल के बोलना पड़ता है निर्वेर भाई पहली वारी आया है उस्ट्रेलिया में तो अभी भी ऐसे हुआ कि जो उनको ड्राइव करने करके ले जाता था वो कहा कि ये जिलॉंग तो है न बहुत क्रिस्चन है इसलिए आप परमात्मा का परिच्चे नहीं देना निर्वेर भाई कहें कि मैं भगवान का परिच्चे देने तो आया हूँ भगवान का नाम ना ले वे तो क्या फाइदा तो उसने तो पुरा बाबा का परिच्चे दिया और 86 में जब मिलियन मिनिट्स अफ पीस का प्रोजेक्ट चला तभी भी विदेश वाले कहें कि हम भगवान के बारे में नहीं बताएंगे सिर्गाना ये बजाना ये वो पीस के लिए कि मेडिटेशन करो प्रेयर करो पॉजिटिव थौट रखो आदी आदी बताते थे तो उन्होंने तो नाम नहीं लिया भगवान का पर रेडियो का इंटर्व्यू लेने वाला कहता है कि आप इतना बड़ा कार्य करते हो इतने थोड़े हो जरूर भगवान का हाथ होंगे आपके पीछे तो क्या है कि अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग रिती से बोलना पड़ता है अभी भी यूरोप वगेरे में क्या करेंगे सुप्रीम बिंग कहेंगे भगवान नहीं कहेंगे क्यूंके कईयों को भगवान नाम गौड बोलने से ही वो अपने को ऐसे बंद कर देते हैं आगे सुनना ही नहीं है तो मैं समझते हूं अभी तक भी सोच सोच के बोलना पड़ता है कुछ समय तो फ्रांस में, जर्मनी में ब्रुमा कुमार्यों को कोई प्रविच्चन का यले हौल ही नहीं देवे और मैं भी पहली बादी जब 71 में गई लंडन में ना हौल मिले ना फ्लेट मिले कहें ये इंडियन लोग है वो यग्यक देंगे तो दुआ घर खराब करेंगा, हौल खराब करेंगा, चत खराब करेंगा और इनों का भोजन तो होता ही है, तो भोजन करेंगे तो पट भी खराब होंगा, इसलिए नहीं और फ्लेट भी नहीं जब जहिंती बहन फून करती थी कि हमको फ्लेट चाहिए अड़टाइज देखकर, तो कहें आवो देखो, क्योंकि उसका आवाज इंग्लिश था, तो समझा कि कोई इंग्लिश बहन है, और जब सामने आई तो साड़ी सफेद पहन के आई, तो कहें अभी तो हमने दे दिया है फ्लेट, तो कितने धक्के खाए, कितने धरम के धक्के खाने पढ़ते हैं, कितने धक्के खाए, पर आखर इंडियन नहीं हमको अपना मकान किराय पर दे है, और उसका मकान जब तक खाली हो, तब तक हमको ब्राह्मनों के गरों में रहना पड़ा और वहां शिवा करने पड़ी है, तो जैसे बाबा की शिवा है, ये समझ कर, कि हम सिर्फ निमित्य करावनहार हो है, और हिम्वत रखते हैं, तो बाबा की मदद मिल जाती है, और आज सारे विश्व में 140 देश से उपर बाबा की शिवा चल रही है, तो इस शिरी से देखते हैं, कि बाबा अपना कार्य करा लेता है, और हमें हिम्द एक कदम रखेंगे, हिम्द का एक कदम, तो बाबा सो कदम आ गयाते हैं, क्योंकि विशेश माताओं को, क्योंकि हमारे ग्यान में माताओं ज्यादा है, और माताओं को पवित्ता के लिए लड़ना पड़ता है, पर जो ज्यान योग की मजबूत है, वो लड़ती है, और विजय भी पाती है, क्योंकि हमारे पास एक माता का पती आया कान्दी वली में, कहता है किस सास्र में लिखा है, कि पती-पत्नी का आपस में संबन ना हो, और वो काफी सास्र पढ़ा हुआ था, संस्कृत जानता था, संस्कृत में वो बातचित कर सकता था, तो कहा, मेरी पत्नी को आने नहीं देना यहां, मैंने कहा, भै, यह तो भगवान का घर है, भगवान के घर में, मंदिर में, कोई भगत को ना नहीं कहते हैं, यदि आपको अपनी पत्नी को नहीं आने देना है, तो आपके घर में रखो ना, मुझे क्यों कहते हूँ पर वो माता का पती जिसने उस माता को तीन चार वार घर से निकाल दिया ता एक वर तो रात को दस बजे निकाला अभी दस बजे उसने साड़ी भी उतार दिती कहां जाएंगे क्यूंकि रात को सूते समयए तो माता को जगड़ा तो उस समय करना नहीं था तो चट पर जाकर बढ़ गई सबरे जब दुद्वा लाया तो पती ने कमरा खोला तब गर में गुज़ गई अब उस माता का पती अभी ज्ञान में और ऐसे कई माताओं को सामना करना पड़ा पवित्रता के कारण तो पर निश्य है, योग बल है, विजय ही बनते हैं हमारे पास एक भाई भी था मांदेला अर्था पत्नी चाहती नहीं थी ब्रह्मत्चरिय का पालन करने पांच बच्चों का भाफ था और वो पत्नी एक वारी तो रेलवे के पट्री पर सो गई, कि मैं आप आप गात काती हूं एक वारी उसने शरीर पर गास तेल रखा और जलनी जाती थी पर वो भाई पक्का था रोज मुरली में आता था बाद में उसकी बीबी भी घर काम ग्यान में चलने लगी तो क्या है कि हिमत, योगबल, निश्चय होने से हम अपना नियम पालद कर सकते हैं और साथी को सायोगी तो कम से कम बना सकते हैं पका ब्राह्मन बने न बने हमारे पास कुछ एक्जामपल है जब ब्राह्मन पक्के बन गए भारत में तो बन जाते हैं विदेश में पुष्किल क्योंके वही उनका एंटर्टेन्मेंट है बाबा कहते हैं काम विकार को बुढ़ा होता है तो भी छोड़ने सकते हैं काम करो सदे जवान रखते हैं तो विदेश में तो माताओं को छुटा होना पड़ता है डाइवर्स रेना पड़ता है और अलग हो जाते हैं एक माता ने था अपने छोटी छोटी वच्चे पाँच साल साथ साल के पती के पास छोड़ दिये क्योंके पती का मौ था बच्चों में और अलग हो गई हमाताओं तो कमाती है तो इसलिए अलग होने में उन्हों को इतनी तकलिफ नहीं जितनी यहां यहां तो समाज का सामना करना पड़ता है नोकरी मुश्किल करते हैं तो पैशे के कारण भी सितम सहन करने पड़ते हैं तो बाबा का यह कार्य है यह हिम्मत, निश्चे और योगबल से चलता रहता है और जिनों को सामना करना पड़ता है विगन तो बहुत आते हैं परंतु हिम्मत है तो उसको पार कर लेते हैं क्योंकि बाबा ने तो अभी उड़ती कला का मेसेज दिया है कि उड़ती कला में रहो उपर हो नीचे के विगन है छोटे लगेंगे जितना उपर रहेंगे इतने विगन छोटे रहेंगे तो इसलिए उड़ती कला में रहना है और विगनों को पार करना है ओम शान्ति दो मिनिट मावा के याद में रहें तो दीडी के मार्क दर्शन से अवश्य सभी को लाप मिला होगा हम इतना है